तो दोस्तों फिर हम बात करने वाले HDFC BANK के बारे में और HDFC BANK के अंदर आज आपको यहाँ पर एक सवा एक परसेंट के अराउंड की पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिली है और आज यहाँ पर जो ओवरऑल बैंक निफ्टी के अंदर जो इतना बड़ा मूव आया है उसमें मेजर रोल यहाँ पर HDFC BANK ने भी प्ले किया है। ठीक है, बैंक निफ्टी ऑलमोस्ट 1.3 1.4% के अराउंड यहाँ पर पॉजिटिवली क्लोज हुआ है। 39,800 जो रेजिस्टेंस था वो यहाँ पर बैंक निफ्टी ब्रेक कर चुका है और उसके ऊपर क्लोज हो चुका है। तो ये एक पॉजिटिव साइन है, यहाँ पर स्ट्रेंथ का साइन है। HDFC BANK को आपको यहाँ पर करना है लॉन्ग, जहाँ पे ये स्टॉक खड़ा है 1580 पे, एग्जैक्टली इसके ब्रेकआउट के ऊपर कल मान लो मॉर्निंग में 1580 निकल जाता है फ्लैट ओपनिंग के बाद, तो आपको बाय कर लेना है। पोजिशनली जो आपका टारगेट होगा वो होगा 1640, 1650 से लेकर 1700 on the upside. Stop loss अगर आप चाहो तो 1540 के अराउंड का रख सकते हो। जब ये स्टॉक यहाँ पर ब्रेकडाउन के बाद, ठीक है, कौन से ब्रेकडाउन के बाद, जब इसने यहाँ पर ये 1600 का लेवल ब्रेक किया, 1540 आ गया। मैंने आपको कहा भी था कि 1540 के लेवल से HDFC BANK के अंदर रिवर्सल आएगा और एक्चुअली में वो आ चुका है। अगेन 80 पॉइंट्स हमें मिल चुके हैं, but we are still waiting for the bigger targets.